Hi guys, welcome to my channel study with Shilpa. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, हेल्दी होंगे। ओके, तो आज हम सेंटेंसेस जो जो हमने लास्ट वीडियो में किया था सिंपल, कंपाउंड एंड कॉम्प्लेक्स, उसमें हम पांच एग्जाम्पल्स करेंगे, देखेंगे कौन सा सिंपल है, कौन सा कंपाउंड है, कौन सा कॉम्प्लेक्स है। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। सबसे पहला सेंटेंस है you should not work for money alone और you will be disappointed in the end. ठीक है, तो इसमें देखिए अगर हम इन दोनों को चेंज अलग कर दे, एक ये हो गया और एक ये हो गया सेंटेंस। ठीक है, तो दोनों कंप्लीट सेंस बनाएंगे अगर हम इनको अलग कर दे तो। ये एक सेंटेंस है, you should not work for money, ये एक हो गया, you will be disappointed in the end, ये दो, दोनों कंप्लीट सेंस बना रहे हैं, दोनों मेन क्लॉज है। तो ये जब मैंने आपको एक्सप्लेन किया था, मैंने बताया मेन क्लॉज अगर होंगे दोनों को अलग करने के बाद तब वो कंपाउंड सेंटेंस होता है। ठीक है, तो ये नंबर वन है, ये है कंपाउंड सेंटेंस। ओके, अगर आपको समझ में नहीं आएगा तो आप प्लीज़ वो वीडियो देखना, अगर वो नहीं देखोगे तो आपको ये नहीं समझ में आएगा। सेकेंड है the first battle of Panipat was fought in 1526, normal है, ये सिंपल सेंटेंस है। थर्ड है when he realised his mistake he offer to compensate us for our loss. ठीक है, जब उसको उसकी गलती का पता चला तो उसने कंपनसेट करना चाहा हमारे लॉस के लिए। ठीक है, तो when he realised his mistake, अगर ये अलग कर दे तो, और he offer to compensate us for our loss, दोनों का अलग सेंस नहीं बनता। ठीक है, ही ऑफर्ड ये मेन क्लॉज है, लेकिन when he when he realised his mistake ये कंप्लीट सेंस नहीं बनाता है। तो जब एक मेन क्लॉज होता है वो होता है कॉम्प्लेक्स सेंटेंस। ठीक है, जब दोनों को अलग करेंगे तो he offered to compensate us for our loss, ये तो मेन क्लॉज है, ये कंप्लीट सेंस बता रहा है, लेकिन when he realised his mistake ये कंप्लीट सेंस नहीं बता रहा है। तो ये ऐसा सिचुएशन में कॉम्प्लेक्स सेंटेंस होता है जब एक मेन क्लॉज होता है और एक मेन क्लॉज नहीं होता है। ठीक है, she conducted the show like a trained teacher, simple है, सिंपल सेंटेंस है। नंबर फोर है simple sentence. Okay, don't make one more such mistake else you will be dismissed. Don't make one more such mistake, अलग करके देखते हैं, यू विल बी डिसमिस, दोनों मेन क्लॉज है, दोनों कंप्लीट सेंस बना रहा है। ठीक है, तो दोनों मेन क्लॉज में है और मैंने आपको बताया था जब दोनों मेन क्लॉज में होता है तब कंपाउंड सेंटेंस होता है। ठीक है, ये होता है कंपाउंड सेंटेंस।
जो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस होता है उसमें जो एक सेंटेंस होता है वो दूसरे पे डिपेंडेंट होता है, ठीक है। ये आप वो वीडियो मेरा देख लेना जिसमें मैंने एक्सप्लेन किया है, तब आपको ये सारे एग्जाम्पल बहुत ईजी लगेंगे, कोई भी आपको डाउट नहीं होगा। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया। अगर, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो please like share and subscribe. Thank you for watching my video.